दोस्तों आज का वीडियो थोड़ा सा डिफरेंट होने वाला है, जहां पर मैं आपसे बात करने वाला हूँ, इस समय सिनिमा ओल और थेटर की क्या कंडिशन है ये पेंडमिक में, कैसे वो अपरेट कर रहे हैं, क्या क्या प्रोसीजर्स हो रहे हैं इस समय, और क्या माहूल है, इसी के साथ ही साथ, इस पार मता पूरा पूरे कोविड के बात, फर्स टाइम मैंने थेटर विजिट किया और यहां पर मैंने मोवी देखी मुंबई सागा, तो उसके बारे में मेरा क्या ओपीनियन है, क्या रिवीव है, सब कुछ बताऊंगा इसी वीडियो में, तो वीड की ऑनलाइन एमेजॉन से, और निकल पड़े अपने घर से थेटर की तरफ, और थेटर में पहुचने के बाद, वहां का जो माहूल था, मैं क्या बताऊ, मुझे देख की मतलब इतना लग रहा थे, क्या बुरा वक्त आ गया है, कि एक टाइम था कि हर थेटर में मतलब जाओ, तो यार, खचा-खच भीड होती थी, लेकित इस समय आप महूल खुदी देख सकते हो, कि लोग है ही ने, और एक्दम सन्नाट आप मसरा हुआ है, और थेटर में पहुषने के बाद, हमने दिखाई वहाँ पर अपनी टिकेट, और वहाँ पर चेक हुआ टेंपरेचर, थर्मल स्क्रीनिंग के थूँ, और सैनिटाइज किये हाथ हमारे, और उसके बाद, लिफ्ट की और गए, और वहाँ पर फ्लोर पर पहुषने के बाद, तो भाई, माहोल ऐसा था कि, मतलब, रोना आ गया था कि, यार, कितना बुरा वक्ट चल रहा है, एकदम सन्नाटा चाहे हुआ था, लोग है, इन्हें मतलब पॉपकॉर्ण की लाइन लगी होती ही, लेकिन ऐसा अब कुछ भी नहीं है, और उसके बाद हमने इंट्री की, स्क्रीन नमबर थ्री में, जहां पर मुंबई सागा का हमें स्क्रीन दिया गया था, तो वहां पर पहुचने के बाद, थेटर के अंदर का जो महावल था, मतलब ऐसा लागए हो, इतना, मतलब सन्नाटा और एकदम खाली लग रहा था, और मुझे तो सच में बोल रहा हूँ, मतलब जिस रो में मैं बैठा था, आजू-बाजू में भी लोग नहीं थे, और काफी खाली दर रहा था, और एक सर्टेन टाइप के बाद कुछ ऐसा, आप बोलते ना ठावाँ, डर्व जाए खाली मैसून हो रहा था, और गौवर्मेंट के रूल से रेगोलेशन के हिसाब से, जो भी इंस्रक्शन दिये जा रहे हो, थेटर वाले प्रॉपरली फॉलो कर रहे हैं, मतलब हर एक शो के बाद सेनेटाइज़न हो रहा है, मास लगाना कमपल सरी है, हैंड सेनेटाइज हैं आपको इंटर्वेश पढ़े गई, इसी के साथ ही साथ जो सोचल दिस्टन्सिंग को हर एक सीट के आजू-बाजू हो रहा है, हर एक एक छोड़ के क्रॉस मारा गया है, मतलब हमें social distancing का भी follow करना है तो ये सारे rules and regulation के साथ theatres तो चल रहे है लेकिन जो एक common person के लिए जो लोग ने पहले theatre का experience किया तो अभी हमें बहुत जादा फरक है और पहले जैसा तो अभी कुछ भी ऐसा है बोलता है excitement और enjoyment का तो अभी कुछ हाई ही नहीं क्योंकि यार वहां पर पहुषने के बाद असा लगा यार कोई haunted place पर आ गया हो इस समय ऐसी situation चल रही है थेटर की आप इसे कह सकते हो कि भाई ये new normal है जो हम सभी को follow करना है मेरा तो first time तो मुझे पता भी ने था किया इतना dangerous scene चल रहा है थेटर के अंदर तो भाई ये सारी बाते थी जो मुझे आपके साथ शेयर करनी थी और इसे new normal कहके बोल सकते हो और ये कितने दिन तक चलने वाला है वो भगवान ही बसा सकते है इंसान के हाथ में तो है नहीं और यहां पर बात करें movie के बारे movie कैसी थी तो movie भाई बहुत ही बढ़िया है और इसी के साथ यह movie बहुत अच्छी है और बात करें यहां पर मेरे rating के बारे में जो मैं personally movie को देना चाहूंगा तो यहां पर 3.5 out of 5 में इसको rate करूंगा क्योंकि movie अच्छी है story वेगरा भी अच्छी है और इसी के साथ ही साथ ऐसा बताएगा कि यह true story से inspired है और यहां पर cool मिला कि अगर movie के बारे हम बात करें तो movie भाई पैसा वसूल है enjoy करोगे लेकिन जो theater का माहोल है वो आपको शायद थोड़ा सा disappoint कर सकता है तो दोस्तों यही थी सारी बाते जो मुझे आपके साथ शेयर करनी थी मुझे उमीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आएगा अगर पसंद आए तो like जरूर कीजिए शेयर कीजिए और हमारे चैनल और धमा के दार वीडियो इस चैनल पर लेके आते रहते हैं तो till then keep smiling and keep watching happy guide, bye bye